हेलो एवरीवन, मैं हूँ आपकी educator Shweta. I welcome you all in my YouTube channel books and brain. I hope you guys are doing well और आप अच्छे से स्टडी कर रहे होंगे। सो, आज हम नए टॉपिक से स्टार्ट करेंगे, वाई आर leaves ग्रीन। ये टॉपिक मैं आपके लिए इसलिए लेके आई हूँ क्योंकि हम इससे नेक्स्ट टॉपिक photosynthesis का पढ़ेंगे। सो, उससे पहले आज हम इससे अपना बेसिक क्लियर करेंगे। सो, स्टार्ट करते हैं टॉपिक के साथ, वाई आर leaves ग्रीन, पत्तों का रंग हरा क्यों होता है। और आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सो स्टार्ट करते हैं हमारे टॉपिक से, वाई leaves आर ग्रीन, पत्तों का रंग हरा क्यों होता है। The green color in leaves and blade of grass come from a pigment called chlorophyll. मतलब जितने भी प्लांट्स के leaves हैं या जितने भी ग्रासेस हैं उन सब का कलर जो है वो ग्रीन एक पिगमेंट की वजह से होता है और उस पिगमेंट का नाम है क्लोरोफिल। क्लोरोफिल एक ऐसा पिगमेंट है जो लाइट एब्जॉर्बिंग पिगमेंट है या उसको लिपिड एब्जॉर्बिंग पिगमेंट भी बोला जाता है। और ये पिगमेंट कब प्रेजेंट होता है? जब प्लांट photosynthesis प्रोसेस करते हैं। और photosynthesis प्रोसेस करने के लिए प्लांट्स को सनलाइट की ज़रूरत पड़ती है, which absorb sunlight during photosynthesis. मतलब प्लांट जो है वो सनलाइट की प्रेजेंस में photosynthesis करते हैं। मतलब फोटो मीन्स लाइट और सिंथेसिस मीन्स टू प्रिपेयर, मतलब अपना जो है फूड प्रिपेयर करते हैं इन प्रेजेंस ऑफ लाइट, उस प्रोसेस को बोला जाता है photosynthesis. यह एक क्वेश्चन और भी बच्चों के दिमाग में आता है कि समर में पत्तों का रंग डार्क ग्रीन कैसे हो जाता है। मतलब आपने देखा होगा गर्मियों में पत्तों का रंग जो है वो डार्क ग्रीन, मतलब पत्ते जो हैं वो हमें बहुत ही डार्क कलर के दिखाई देते हैं। मतलब ऐसे लगता है कि उनका कलर जो है वो बहुत ही ज़्यादा चेंज हुआ है, ठीक है, फ्रेश से लगते हैं ना आपको। उस उसके बारे में देखते हैं। आपको पता है गर्मियों में दिन बहुत बड़े होते हैं, मतलब गर्मियों के दिन जो होते हैं वो बड़े होते हैं। Days are longer than nights, मतलब तब जो डे लेंथ है वो लॉन्गर होती है नाइट से। सो इस वजह से वहाँ पे जो photosynthesis प्रोसेस होती है डे में, क्योंकि सनलाइट में ही, सनलाइट की प्रेजेंस में ही photosynthesis हो सकती है, तो जितना ज़्यादा लंबा दिन होगा उतनी ज़्यादा वहाँ पे photosynthesis प्रोसेस जो होगी वो वहाँ पे प्रेजेंट होगी। मतलब वो, वो जो प्लांट्स हैं वो photosynthesis उतनी ही ज़्यादा करेंगे, ठीक है। तो जितनी ज़्यादा photosynthesis करेंगे उतने ही वो मतलब क्लोरोफिल जो पिगमेंट है उसको बनाएँगे। और जितना ज़्यादा क्लोरोफिल जो है वो बनेगा, उसकी वजह से ही जितनी leaves हैं, जो leaves हैं, वो क्लोरोफिल ट्रांसपोर्ट होगा उन सभी leaves में और कलर जो है वो हमें डार्कर दिखाई देगा as compare to previous one. Okay, so जो यहाँ पे और जो फूड बनाते हैं, जितना फूड बनता है ना, उसको यूज़ करेंगे वो, और मतलब फूड फैक्ट्रीज की, फूड फैक्ट्री की तरह वर्क करता है उस टाइम पे। ड्यूरिंग समर जो photosynthesis प्रोसेस है वो फूड फैक्ट्रीज की तरह काम करती है, because उस टाइम पे वो प्लांट की ग्रोथ के लिए हेल्प करते हैं। एक टॉपिक मैं यहाँ पे आपसे और शेयर करूँगी, that is during fall of season leaves change क्यों करती हैं अपना कलर। मतलब ऑटम सीजन में अगर देखा जाए तो जितने भी जब पत्ते फॉल ऑफ करते हैं उस टाइम पे उनका कलर जो है वो बिल्कुल चेंज हो गया होता है। वो ग्रीन कलर के leaves जो है वो नहीं होते उस टाइम पे, उनका कलर या येलो होता है या ऑरेंज होता है या लाइट ब्राउन कलर में होते हैं। तो क्यों होता है ऐसा? Because ये भी वैसा ही है जैसे अगर ग्रीन कलर है, अगर क्लोरोप्लास्ट क्लोरोफिल जो है वो वहाँ पे ज़्यादा प्रेजेंट होता था तब उनका कलर ज़्यादा डार्क ग्रीन होता था। बट ड्यूरिंग ऑटम सीज़न यहाँ पे जो क्लोरोफिल है वो बिल्कुल लेस होता है या फिर कुछ जगह पे क्लोरोफिल जो है कुछ leaves में प्रेजेंट ही नहीं होता है, क्योंकि वहाँ पे बनना ही बंद हो जाता है। इस वजह से उनका कलर जो है वो ग्रीन की बजाय या पेल येलो या ऑरेंज या लाइट ब्राउन कलर में चेंज होता है, क्योंकि ड्यूरिंग फॉल ऑफ सीज़न यहाँ पे अगर देखा जाए तो डे लेंथ जो है वो चेंज हो जाती है और यहाँ पे टेम्परेचर का भी चेंजेस होता है, जिस वजह से जो क्लोरोफिल है वो स्टॉप हो जाता है, वहाँ पे बनना बंद हो जाता है। इस वजह से क्लोरोफिल जब नहीं बनेगा, आपको पता ही है अगर leaves में क्लोरोफिल नहीं बनेगा तो वहाँ पे उनका कलर जो है वो ग्रीन नहीं दिखाई देगा आपको। So this is all about today topic. So guys, ये बिल, बिल्कुल बेसिक टॉपिक था जिसके बारे में मैंने आज आपसे डिस्कस किया है। अब इससे नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए photosynthesis का टॉपिक लेके आऊँगी। So till then keep study, keep hard work and stay safe.